हेलो सलाम उलेकुम वीवर्स वेलकम बैक तो मैं चैनल आमिर हान स्टूरेंट्स का इड़र्स चैनल वीवर्स आज की वडियो बहुत ही यमी स्टैस्ट सो वीवर्स वीडियो इंट तक देखें तक कि आपको तमाब डेटेल्स समझ में आ जाए डोंट फॉर्गेट तो सब्सक्राइब एंड प्रेस बटन फॉर वीडियो तो वीवर्स आज की वडियो को बिना किसी देर के हम करती हैं स्टार्ट आज हम बनाने लेगी हैं मिक्स वेजिटेबल्स किस तरीके से बनानी हैं पटाटो मैंने ले लिए थे दो बड़े साइस के हम इसको मैंने स्लाइस में काट लिया इसके गाजल ले थी गाजल ले थी मैंने दो जॉर्ट पाइज दे नरी लाफ टेबल स्व्रय उन्ट यजितां जॉर्ट इसको मैंने मटर लिए नी हैं और अपना बनाना स्टार्ट करते हैं किस तरीके से बनाना है फ्लेम ओन कर लिया है मैंने और अब मैं क्या करूंगी अपने मेजिर्मेंट के हिसाब से मैं तीन डोंगिया जो हैं वो ओल अड़ करूंगी और आपके measurement के हिसाब से viewers एक cup oil आप एड़ करेंगे और एक cup oil एड़ करने के बाद जैसे ही oil जो हिलका सा preheat हो जाए उसके अंदर एड़ कर दूंगी मैं onion यानि के प्यास slices में काते हुए और viewers ये मैं एड़ कर दूंगी और इसको मैं saute करूंगी प्यास को आपने मुसलसल चमचा हिलाते जाना है क्यूंके प्यास हमने dark golden नहीं करना light golden brown रखना है प्यास का texture जिस color का होगा उसी color की फिर आपकी हंडिया भी बनेगी तो हंडिया लाइटर शेट में ज्यादा अच्छी लगती है और आपने घरे होके मुसलसल समचा हिलाते जाना है और इसको light golden brown इस तरीके से हमने कर लिया है अब light golden brown जैसे ही प्यास आपको होजए उसके अंदर आपने वन कप वोटर आड़ करना है ये देखी ही मैं एक लास पानी इड़ करदेंगे ःसके न दर वहाद कर दूझा Sandra ये पानी आड़कर दूझाने के बाद फाईय हम इसलिए एड़ करेंगी ताकि प्यास जो है हमारी वीवर सोप्ट हो जाए ही तो वीवर्स पांच मिनुट बाद जो हम देखते हैं यह हमारा वोटर जो है कम हो चुक है और प्यास भी हमारे सॉफ्ट हो चुक है जैसे कि आप देख रहे हैं अब मैंने क्या करना है थोड़ा प्रॉब्लम आरी है क्योंकि एक हाथ से में शूटिंग करी हूं और एक हाथ से साइच चीज़े एड़ करी हूं है एक टेबल स्पून जो है अदरक लसन का पेस्ट यानि के जिंजर गालिक पेस्ट जो है मने वान टेबल स्पून भड़कर ज पहले मैं सिर्फ वन टेबल स्पून जो है सोल्ट एड़ कर रही हूं जब हमारी हंडिया रड़ी हो जाती है उसके बाद जो है लास्ट स्टेज पर आप सोल्ट जो है अपना चेक करके और एड़ कर सकते हैं अगर ज़रूरत हो तो इसके बाद जो है नेक्स्ट इंग्रेड ऄड़ करके से मिक्स कर रही हूं मिक्स एक-भू मिन्ट जो है आपनेस्ट इंवर्टेन मैं आड़ कर रही हूं वो है गाजर गाज ginger aad करेंगे हम इसके नर गाजरियों जो इसको मैं थोड़ीवार धर झोड़ा हूं जो मैं दो खोड़ा होat omdy ऑठर जोड़ होगी तक इना मैं आलो का पानी पर द्रेन कर दिया और मैं गाजरों को नमक लगा कर छोड़ा हुआ था इसलिए नमक निकल जाए तके गाजरे थोड़ी मीठी होती है उसके मीठास पन खतम हो जाए पानी से दोलिया अब गाजरे जो है मैं आड कर दूंगी और पांच मिंट बात धकन उठा इंदर आलो एड कर दूँगी आलो के साथ जो है हमारा थोड़ासा वाटर भी है था उसके सातहि मीठ कर दूँगी आलो एड करने के बाद जो हैं इसको को छुड involves को एक जो शाजह पर उसके बाद खोड़ेंगे 10 to 15 min lotta तक झाके जो है सारी सब्सhhh जो है वह सॉफ्त मने छोर दिया हाँ , तो अब इसको छोर दिया, यहां पर मेरी थे पोटर एड़ पो जोर दिया है यहां पर ठोर अफ़कर भी छोर दिया है स्पाइसे से उसे होने है स्बाइसेज़ में हम धकन उठाकर देखेंगे कि हमारी जो है वो क्या सोफ्ट हो गई है वेजिटेबल्स तो अब हम धकन उठाकर देखेंगे हमारी वेजिटेबल्स जो है वो सोफ्ट हो चुकी है और इसके बीच में थोरा सा पानी अभी रहता है तो इसके साथ जुल झेल ती हम जो है ये देखें सौफ्ट हो गई है है। सोफ्ट हो गई है अब हमें इसके अंदर जो है आगे जो है अज करने के जो है इसके अंदर चाड़ार की बूरिऊ अचाही say action अग्ल Really करना है तरह कि तरह के साथ हम थोरा सा वोटर भी आड़ करेंगे वह भी आपको अभी आपको दिखा अभी जो है मैं प्रस्टी किसे मिक्स का रही हूं और ताकि या ची तरह का से मिक्स हो जाए और इसके बाद जो है ताकि निए टिमाटर ग्याट आपके स्वाइस प्रेजी निए धाया है, जाए हमारे डिमाटर प्यूडी और चोड़ी अब हम इसको फड़ा लेगे आपके जो खाया है, आपके हमारे बुरु थाइसे थारी का यूड़ा है, मिख्वाइस अच्छापन देख तेखें थाइं आप अपने स्पाइस के मताबिक जादा भी यूज़ कर सकते हैं इतनी इनफ है तो हमने ग्रीन चिलिस जो है वह दो आड़ कर दी है और अब मैं अची तरीके से इसको कारी हूं मिक्स करने के बाद जो है इसके अदर देखें और निकला है और यह कितनी मज़ितार से सॉप हो है यह हमारे सारी वेज़िटेबल्स आप इसके ने और और वेज़िटेबल्स भी आड़ कर सकते हैं जैसे के गोबी और जोंसे आपको पसान दो लेकिन जो है मैं सिर्फ यह यह आड़ कर रही हूं और इसको जो है भी ढखकर मैं बिक्कुल लो फ्लेम पर छोड़ दूगी आफटर फाइफ मिनट्स बाद इसका फ्लेम ओफ करेंगे हम और अब जो है मैंने फ्लेम ओफ कर दिया है डखकन उठा कर देखेंगे तो यह देखें मज़दार सी जो है हमारी वेज़िटेबल्स मिक्स वेज़िटेबल्स रड़ी हो चुकी है कितनी सोफ्ट हो गई है आप देख सकते हैं और मज़दार सी रड़ी हो गई है अब इसके उपर से गार्निश करूंगी कोई अनिके धनिया आप गार्निश कर लीजिए सो मैं इस तरीके से का रही हूँ एक हाथ से श्यूटिंग और एक हाथ से जो है वो मैं हंडिया भी बना रही हूं तो इसवर से थोर किसे बढ़ाया कर आप ही ट्राइ कीजिए उमीद है कि आपको भी बहुत पसंद आएगी सो यह सबने खाई थी और बहुत मज़दार बनी थी आप ही ट्राइ कीजिए सो आज की वीडियो के लिए इतना ही नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी तो अतनी देरी वीवर्स शेयर कीजिए फिर्णस और फैमली के साथ और कुमेंट करके अपना फीडबैक मस्ट दियेगा और मुझे और मेरी फैमली को दौा में जरूर याखेगा वीवर्स अगर सांसोने की वफा तो मिलेंगे नेक्स टूडियो में इसी तरह की मज़दार सी रेस्पी और गाइड क के साथ तो तीं देर के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग और थैंक्यू सामच फॉर स्पॉर्टिंग में एंड ट्ली कार्स एंड विजिट मैं चैनल आई होप य लाकित मैं ओल वीडियो सो अलाहाफीज फीमानिला स्टे बलेस्ट